सो, ये वो वोकैब है और यू कैन से ये वो वर्ड्स है जो कि हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बार बार मतलब फ्रीक्वेंटली आस्क्ड अगर आप वर्ड्स कहेंगे तो ये वो वर्ड है। और SSC exams के अंदर तो बार बार यही वर्ड रिपीट होते हैं। कभी आपसे एंटोनिम सिनोनिम्स में पूछ लिए जाते हैं, कभी आपसे स्पेलिंग एरर में पूछ लिए जाते हैं, कभी फिलिंग द ब्लैंक्स में पूछ लिए जाते हैं। तो ये बार बार इवन इसमें से बहुत सारे वर्ड्स ऐसे भी हैं, अगर आप में से कोई बैंकिंग की तैयारी कर रहा है तो banking exams में भी बार बार रिपीट हुए हैं ये वर्ड्स। तो एक एक वर्ड को ध्यान से सुनना, सारे ऑप्शंस को हम लोग यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे और बहुत अच्छी ट्रिक के साथ। ओके, फिर भी आप लोगों का कोई डाउट रह जाए तो कमेंट सेक्शन में पूछना, I will reply to all of your comments. So the first word is truce. Okay, मैं यहाँ पर कोशिश करूंगी इन वर्ड्स की जो राइट प्रोनाउंसिएशन है वो भी आप लोगों को पता चले, ठीक है। तो ट्रूस वर्ड जो है इसका मीनिंग क्या है? ऑप्शन ए वॉर, कुछ लोग इसको वार बोलते हैं लेकिन it's war. Okay, second is fight. War का मतलब क्या होता है? युद्ध। फाइट का मतलब क्या होता है? लड़ाई। स्टार्ट का मतलब क्या होता है? शुरू करना किसी काम को, ठीक है, पढ़ाई शुरू करना, आज से अभी से कर दो। डी इज पीसफुल सॉल्यूशन। देखो सॉल्यूशन तो भी लड़ाई झगड़े वाला भी हो सकता है। मान लो दो फ्रेंड पहले ही लड़ रहे हैं, तीसरे ने आकर उनको ऐसा सॉल्यूशन बताया कि उनकी और ज्यादा लड़ाई हो गई, एक दूसरे का सिर फोड़ना शुरू कर दिया। तो सॉल्यूशन भी क्या होना चाहिए? पीसफुल, एक शांतिपूर्वक क्या होना चाहिए? सॉल्यूशन होना चाहिए। तो आपको चारों का मीनिंग पता चल गया, ठीक है। और अब आपको बताना है ट्रूस का मीनिंग, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं अपनी ट्रिक। तो ट्रूस का मीनिंग आखिर होता क्या है? अगर आप में से किसी को भी इनके आ, मीनिंग पता हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि मैम मुझे इसका मीनिंग पहले से ही पता था, ठीक है। तो देखो ट्रूस की एक ट्रिक बनाते हैं यहाँ पर। ट्रूस की यहाँ पर हम लोग दो ट्रिक बनाएंगे, जिसको जिस ट्रिक से समझ में आए वो याद रख लेना। एक तो बनेगी यहाँ पर ट्रू से और एक बनेगी यहाँ पर रूस से। <laughs> ओके, सो पहले हम लोग ट्रू से बोलते हैं। जो इंसान सच्चा होता है, जो हमेशा ट्रुथ बोलना पसंद करता है, जो हमेशा बिल्कुल ट्रू चीजों पर विश्वास करता है, मतलब वो कभी झूठ बोल ही नहीं सकता। तो जो सच बोलने वाला इंसान होगा, जो ट्रू बोलने वाला इंसान होगा, वो आपको लड़ाई झगड़े वाला सॉल्यूशन देगा या फिर पीसफुल सॉल्यूशन देगा? वो आपको हमेशा पीसफुल सॉल्यूशन देगा। तो ट्रूस का मतलब होता है यहाँ पर पीसफुल सॉल्यूशन, एक शांतिपूर्वक समाधान। सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है?
समाधान। तो मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आप लोगों को हिंदी में चीजें यहाँ पर समझाने की, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग ध्यान से देखें, हमारा आंसर तो हो गया ऑप्शन डी, पीसफुल सॉल्यूशन। अब रूस का मतलब क्या था यहाँ पर देखो, जो इंसान, एक इंसान था, ए नाम का एक पर्सन था, वो बात बात पर बात बात पर रूस जाता था। अब हरियाणवी पीपल हो तो आप लोग रूसने का पता होगा, रूठ जाना, ठीक है, रूस जाता था। लेकिन जब उसने अपनी लाइफ में ट्रू को, मतलब ट्रुथ को अपनाया, तो उसने क्या कर दिया, उसने अच्छे सॉल्यूशन प्रोवाइड करना शुरू कर दिया। मतलब जो इंसान रूसता था उसने ट्रू को, मतलब सच को अपनी लाइफ में अपना लिया, अब उसके दिमाग में पीसफुल सॉल्यूशन ही बार बार आते हैं। तो ट्रूथ का मतलब होता है पीसफुल सॉल्यूशन किसी भी लड़ाई झगड़े के लिए। अब अगर हम देखें वॉर, फाइट एंड स्टार्ट, ये तीनों ही ट्रूस के क्या है, ये तीनों ही ट्रूस के एंटोनिम्स है। ओके, वॉर का मतलब क्या होता है, युद्ध, ठीक है। अब भाई युद्ध का मतलब पीसफुल सॉल्यूशन तो नहीं हो सकता, लड़ाई का भी नहीं हो सकता। और स्टार्ट को आप लोग यहाँ पे ये ले सकते हैं कि जो इंसान बार बार युद्ध और लड़ाई शुरू करने की बात करे तो वो पीसफुल सॉल्यूशन नहीं दे सकता। तो ट्रूस का मतलब है यहाँ पर peaceful solution. Next word is contempt. एक और यहाँ पर बात बताती हूँ गाइज आप लोगों को, लास्ट वर्ड के अंदर जितनी ज्यादा मैं यहाँ पर नॉलेज दे पाऊंगी आप लोगों को, I will try my best. देखो जब भी आप लोग बात करते हो ना किसी वर्ड की, फॉर एग्जांपल अगर हम लोग बात करें वॉर की, जब किसी वर्ड में आर आ जाता है और उससे पहले कोई भी वोवल आ जाता है, like there are five vowels A E I O U, तो जब भी किसी वर्ड के अंदर आर आ जाए और आर से पहले कोई भी वोवल आ जाए तो वहां पर जो आर की जो साउंड होती है वो साइलेंट हो जाती है। जैसे मैंने अभी मैं बार बार वॉर नहीं बोल रही थी, मैं क्या बोल रही थी, वॉर। ओके, आपको हल्की सी वहां पर साउंड लेकर आनी है, ये नहीं आपने रैप पे पूरा वहां पर कंसंट्रेशन कर लिया, रे को थोड़ा सा आ, हल्की साउंड में आप लोगों को बोलना है। नेक्स्ट वर्ड इज कंटेम्प्ट। यहां से तो आप लोग दो तीन ट्रिक मैं बताने वाली हूँ, जिस ट्रिक से आप लोगों को याद हो जाए, ठीक है। कंटेम्प्ट क्या बोलते हैं इसको, कंटेम्प्ट। अब आपको बताना है इसका meaning among these four option, इन चारों ऑप्शन में से। ऑप्शन ए कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, तारीफ करना, ठीक है। किसी के बहुत अच्छे मार्क्स आए आपके दोस्त के तो आपने उसने आपने उसको क्या किया, आपने उसको कॉम्प्लीमेंट दिया। ओबीडियंस का मतलब क्या होता है, आज्ञा, है ना। एंड uh, पहले हम लोग डिसडीन, uh, ये वर्ड आप लोग को डिसडेन नहीं है, this is not disdain, it is disdain. Disdain, disdain का मतलब होता है घृणा करना, नफरत करना, और यू कैन से, uh, निंदा करना। मत-, मतलब निंदा का मतलब क्या होता है? आ, किसी का क्रिटि-, मतलब क्रिटिसाइज करना किसी को। अप्रूवल का मतलब क्या होता है? स्वीकृति देना, मतलब किसी ने आपसे कोई हेल्प मांगी या आपसे कोई, आ, डिसीजन बोला तो आपने स्वीकृति दे दी, हाँ भाई आप ये काम कर सकते हो। तो चारों का मीनिंग आपको पता चल गया, ठीक है। अब कंटेम्प्ट का मीनिंग मैंने यहाँ पर आप लोगों को इसलिए नहीं बताया क्योंकि फिर आप लोग सिलेक्ट कैसे करोगे, ठीक है। आप लोग अपना भी तो थोड़ा दिमाग के घोड़े दौड़ाओ ना। तो देखो कंटेम्प्ट का मतलब होता है यहाँ पर क्या? नफरत करना, घृणा करना, किसी से हेट करना, और यू कैन से, um, किसी, किसी के काम को क्रिटिसाइज करना, ठीक है, उसके क्रिटिक बन जाना। तो यहाँ पर कंटेम्प्ट का मतलब है डिसडीन, डिसडीन। तो, अ, आप लोगों ने कभी भी नोटिस किया होगा guys, most of the word के आगे जब डिस वर्ड लग जाता है ना, कहीं ना कहीं उसका जो मीनिंग हो जाता है ना वो नेगेटिव मीनिंग हो जाता है, है ना। लेकिन कुछ वर्ड ऐसे हैं जिनके आगे डिस होता है लेकिन फिर भी उनका पॉजिटिव मीनिंग होता है, लाइक डिसिप्लिन, है ना, डिसिप्लिन। तो कंटेम्प्ट की अब यहाँ पर बेस्ट अगर हम लोग बात करें क्या होगी यहाँ पर ट्रिक। देखो सबसे पहले तो मीनिंग याद रखना, मीनिंग क्या है कंटेम्प्ट का? घृणा करना, नफरत करना, निंदा करना, ठीक है। तो कंटेम्प्ट को हम लोग पहले ट्रिक उठाते हैं हम लोग टेम्प्ट से, ठीक है। टेम्परेचर मीन्स जिस इंसान का बार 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 छोटी छोटी बातों पर उसका टेम्परेचर या उसका पारा जो है अगर वो हाई हो जाता है तो उसको कोई पसंद करता है नहीं, उसको कोई पसंद नहीं करता, सब उससे नफरत करते हैं, सब ये बोलते हैं कि अरे इसको तो छोटी छोटी बात पे गुस्सा आ जाता है, मजाक करो उस पर गुस्सा आ जाता है। तो ऐसे इंसान को जिसका टेम्परेचर बार बार हाई हो जाता है, टेम्प्ट, उसका टेम्परेचर हाई हो जाता है, उससे सब क्या करते हैं, नफरत करते हैं, उससे सब डिसडीन करते हैं, है ना, उससे दूर रहना पसंद करते हैं। और दूसरी ट्रिक यहाँ पर होगी कॉन्ट से रिलेटेड, कांट, ठीक है, कॉन्ट। आप मतलब एक पर्सन है जिससे कोई भी छोटी सी भी हेल्प लेता है ना, मदद माँगता है, तो वो उसको मना कर देता है, वो बोलता है I can not help you, I can't help you. तो जो पर्सन बार बार किसी को धक्के मार दे, उसको हेल्प ना करे, तो उससे भी सब क्या करते हैं, उससे भी सब घृणा करते हैं। मतलब जिसके मुँह पर हमेशा कांट वर्ड रहे, can not, I can not help you, I can not give you, uh, this money और दैट, ओके, तो उससे सब घृणा करते हैं। तो ये हो गई यहाँ पर ट्रिक। तो कंटेम्प्ट को दिमाग में फिक्स कर लो, इसका मतलब है डिसडीन, घृणा करना।
लेकिन अगर हम ध्यान से देखें, कॉम्प्लीमेंट और ओबीडियंस और अप्रूवल तीनों ही बहुत पॉजिटिव वर्ड है। कॉम्प्लीमेंट मतलब किसी किसी ने अच्छा काम किया, आप उसकी बुराई नहीं कर रहे हो बल्कि आप तारीफ कर रहे हो। ओबीडियंस का मतलब क्या होता है? आप आज्ञा, मतलब आज्ञा का पालन भी आप किसका करते हो? जिससे जिससे आपका लगाव होता है, जिसकी आप रिस्पेक्ट करते हो ना। लेकिन भाई जो पर्सन टेम्परेचर हाई रहता है उससे तो आप घृणा ही करोगे, उसकी आज्ञा थोड़ी ना करोगे, उसकी तारीफ थोड़ी ना करोगे, उसकी बातों पर आप अप्रूवल थोड़ी ना दोगे, है ना। तो कंटेम्प्ट का मतलब है डिस्टीन, घृणा करना। Next word, next is demolish, ठीक है, नॉट डेमोलिस, <laughs> इट्स डिमोलिश, ठीक है। तो डिमोलिश का मतलब आप लोग यहाँ पर बताइएगा, तब तक मैं नीचे वाले चारों वर्ड का मतलब बता दूँ। बिल्ड का मतलब क्या होता है? निर्माण करना। कंस्ट्रक्ट का मतलब ही यही होता है, निर्माण करना। रेज का मतलब क्या होता है? बढ़ाना, ठीक है, इंक्रीज करना। डिस्ट्रॉय का मतलब क्या होता है? ध्वस्त करना, मतलब कोई बिल्डिंग खड़ी थी और उसको ध्वस्त कर दिया, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया, है ना। तो अब यहाँ पर डिस्ट्रॉय, रेज, कंस्ट्रक्ट, बिल्डिंग, अगर हम लोग ध्यान से देखें तो बिल्ड, कंस्ट्रक्ट और रेज तीनों का सेम ही मीनिंग है, तीनों अपने आप में एक दूसरे के सिनोनिम्स है। फॉर एग्जाम्पल, जब आप कोई बिल्डिंग बनाते हो, बिल्ड का मतलब निर्माण, कंस्ट्रक्ट का मतलब निर्माण, रेज, जब आप कोई बिल्डिंग बनाते हो तो आप ऐसे बनाते हो ना, पहले एक ग्राउंड फ्लोर आपने बना दिया, फिर first floor, then second floor, then third floor, है ना। तो आप रेज करते हो ना बिल्डिंग को, मतलब ऐसे बढ़ाते जाते हो आप उस बिल्डिंग को ना। तो रेज, बिल्ड एंड कंस्ट्रक्ट तीनों का मतलब क्या है? किसी चीज का निर्माण करना या बढ़ाना। लेकिन इन चारों में से अगर हम बात करें, डिस्ट्रॉय जो है ना, ये बिल्कुल नेगेटिव वर्ड है, मतलब इन तीनों के अपोजिट है। तो डेमोलिश का मतलब होता है यहाँ पर क्या? ध्वस्त करना, मतलब किसी चीज को पूरी तरह से खत्म कर देना, ठीक है। तो डिमोलिश इज डिस्ट्रॉय। अब यहाँ पर इसकी ट्रिक क्या बनेगी, चलिए ट्रिक को भी हम लोग डिस्कस करते हैं। देखो फॉर एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पर लेते हैं इस वर्ड से, डेमो वर्ड से, डेमो, ठीक है। For example you are a teacher, ठीक है, you are you are an online teacher और ऑफलाइन टीचर जो भी, तो आप एक इंस्टीट्यूट पर डेमो देने जा रहे थे ना, आपका डेमो था, आप बहुत तैयारी करते भाई इस इंस्टीट्यूट पर मुझे जॉब मिल गई तो महीनों के लाखों रुपए मैं कमाऊँगा अपने बैचेस निकाल कर। लेकिन क्या हुआ कि रास्ते में बारिश आ गई, आपको ऑटो नहीं मिली, आपके सारे कपड़े खराब हो गए, ठीक है। और वो बोलते हैं ना first impression is the last impression. तो जैसे ही आप इंस्टीट्यूट पर गए, वहाँ पर लोगों ने आपकी हालत देखी, तो वहाँ के जो आ, मतलब ओनर थे उन्होंने आपको डेमो देने से ही मना कर दिया। तो इससे क्या हो गया, इससे भी आपका जो करियर जो बिल्कुल शुरू होने वाला था ना वो डिस्ट्रॉय हो गया। इससे आप लोगों को डिमोटिवेटेड नहीं होना है, ठीक है। करियर कभी भी शुरू किया जा सकता है, ठीक है, उसकी कोई एज नहीं होती। बट यहाँ पर एक ट्रिक है आप लोगों को बताने की कि आप डेमो देने गए और ऐसे ऐसे सिचुएशन हो गई और आप डेमो नहीं दे पाए तो आपके करियर की शुरुआत होने से पहले क्या हो गई, आपका करियर डिस्ट्रॉय हो गया। आपका जो वो चांस था ना, वो जो चांस था जॉब मिलने की, और यू कैन से वो जो अपॉर्चुनिटी थी, ऐसे ही तो वर्ड्स होते हैं कि जब आप एक वर्ड करते हो ना, आपके दिमाग में इतने सारे वर्ड्स आते हैं, उनको लिख कर देखो, जैसे चांस, अपॉर्चुनिटी, है ना। तो डिमोलिश वर्ड जो है इसका मतलब होता है डिस्ट्रॉय, ध्वस्त करना, खत्म करना किसी चीज को बिल्कुल पूरी तरह से। लेकिन बिल्ड का मतलब तो निर्माण है, कंस्ट्रक्ट का तो मतलब निर्माण है, तो बिल्ड, कंस्ट्रक्ट और रेज का बिल्कुल जस्ट अपोजिट क्या होगा, डिस्ट्रॉय। तो इन तीनों का ये एंटोनिम है और डिमोलिश का ये सिनोनिम्स है। ओके, नेक्स्ट इज डिस्कम्फिट। इस, इसको क्या बोलेंगे, डिस्कम्फिट, डिस्कम्फिट। ऑप्शन ए सपोर्ट। सपोर्ट का मतलब क्या होता है भाई, किसी का साथ देना, है ना। काम का मतलब क्या होता है, शांत स्वभाव वाला जो पर्सन होता है, हम उसको ये नहीं बोलते कि ही इज सो काम, है ना, शी इज सो काम। डिफीट का मतलब क्या होता है, हराना, पराजित करना, है ना। एक्सप्लेन का मतलब क्या होता है, किसी चीज को एक्सप्लेन करना, है ना। तो डिस्कम्फिट का मतलब क्या होता है, डिस्कम्फिट का मतलब होता है डिफीट, हराना, ठीक है। अब इसकी ट्रिक क्या है यहाँ पर देखो, एक एग्जांपल लो। राम और श्याम दो दोस्त है, ठीक है। राम जो है वो पढ़ाई में बहुत अच्छा है, श्याम जो है वो पढ़ाई में बिल्कुल नालायक है, तो श्याम राम को भी पढ़ने नहीं देता। तो राम बिल्कुल अपना कंफर्ट में पढ़ रहा था अपने घर पर, लेकिन श्याम ने आकर क्या किया, उसको डिस्कम्फर्ट कर दिया, उसको डिस्कम्फिट कर दिया। तो राम को यहाँ पर गुस्सा आ गया भाई, उसको लगा कि अब तो मैं श्याम को एग्जाम्स में हरा के ही रहूँगा बिल्कुल। तो जब डिस्कम्फिट की बात हो तो इसका मतलब होता है हराना, मतलब श्याम ने राम को डिस्कम्फर्ट कर दिया, ठीक है, उसको पढ़ने नहीं दिया, उसके कंफर्ट को, उसके आराम को हराम कर दिया। तो यहाँ पर राम ने सोचा अब तो बस मैं इसको किसी भी हालात में एग्जाम्स में पास नहीं होने दूँगा। ऐसे भी दोस्त होते हैं, है ना। तो डिस्कम्फर्ट का मतलब क्या है यहाँ पर, डिफीट, हराना, ठीक है, पराजित करना, किसी को जीतने ना देना। तो यहाँ पर डिस्कम्फर्ट का मतलब हो गया डिफीट। अब जो स्पोर्ट है एंड जो काम है एंड जो एक्सप्लेन है वो इसके आंसर नहीं है।
तो आप लोग ना एक काम करना, आज से जो ये वोकैब शुरू हो रही है ना, आप लोगों के लिए एक होमवर्क है। और होमवर्क क्या है, जब आप लोग इन वोकैब की क्लासेस को देखोगे ना, तो ये जितने भी वर्ड, फॉर एग्जांपल पांच वर्ड हम लोग डेली करेंगे, five words we will do on daily basis. तो जो फाइव वर्ड्स हम लोग करेंगे ना, आप लोग कोशिश करना उन पांच वर्ड के ना अपनी तरफ से पांच वर्ड, पांच शब्द और सीखना, ठीक है। फोन सबके पास है, ठीक है, तो फोन में सर्च करना डिस्कम्फर्ट, और कोशिश करना डिस्कम्फर्ट से रिलेटेड आपको एक एंटोनिम या एक सिनोनिम आपको जरूर करना है। तो इस तरह से डेली बेसिस पर आप दस से पंद्रह वर्ड्स में एक्सपर्ट हो जाएंगे। एंड लास्ट वर्ड इरेक्ट, क्या है ये? Erect, erect, no not erect, it's erect. Option A straight up, option B finish. देखो अब हमें पांच वर्ड में ही एक दूसरे के सिनोनिम्स मिल जाएंगे। देखो फिनिश का मतलब क्या हो सकता है, डिस्ट्रॉय हो सकता है, है ना, जो हमने पीछे सीखा, डिस्ट्रॉय, डिमोलिश। तो ऐसे आप लोग को दिमाग में बार बार चीजें रिमेम्बर करनी है कि अच्छा इसका तो मतलब ये भी है। देन सरेंडर, सरेंडर का मतलब क्या होता है, अपने आप, आत्मसमर्पण, ठीक है, अपने आप को सरेंडर कर देना। जैसे कोई चोर था, ठीक है, उसने चोरी की और पुलिस उसका पीछे लगी हुई है तो वो सरेंडर कर देगा, है ना। लोवर्ड, लोवर्ड का मतलब होता है डिक्रीज करना, रिड्यूस करना, ठीक है, लोवर्ड, लो करना चीज को, ठीक है। तो अब इरेक्ट का मतलब इन चारों में से क्या होगा, whether straight up, finish, surrender, lowered, ठीक है। तो इरेक्ट का मतलब होता है यहाँ पर straight up. Option A is the right answer. Erect का मतलब है यहाँ पर स्ट्रेट अप, ठीक है। अब इसका यहाँ पर हम ट्रिक क्या लगा सकते हैं, ध्यान से सुनना, ठीक है। इसकी ट्रिक यहाँ पर ये होगी, देखो अब हम लोग यहाँ पर एग्जांपल लेते हैं अमिताभ बच्चन का। <laughs> ओके, अमिताभ बच्चन का। आप लोगों ने अमिताभ बच्चन की जितने काफी सारी मूवीज ऐसी होती है जिनमें बहुत खड़ूस और अकड़ू उनको दिखाया गया, हमेशा सच बोलना, हमेशा सच के साथ खड़ा रहना, है ना। तो हम लोग इरेक्ट से यहाँ पर वर्ड लेंगे करेक्ट, है ना, और यू कैन से रेक्टिफाई। एक ऐसा इंसान जो कि हमेशा भाई सच के साथ चलता है, करेक्ट चीजों पर चलता है, चीजों को ये बोलता है भाई इसका रेक्टिफाई होना चाहिए, इसकी रेक्टिफिकेशन होनी चाहिए कि आखिर सच्चाई क्या है। तो वो जो इंसान है ना, वो अपने रास्ते पर, अपने एम पर स्ट्रेट अप मतलब सीधा खड़ा रहता है, उसको कोई भी झुका नहीं सकता। जो इंसान हमेशा करेक्ट होने की बातें करे, करेक्ट चीज़ों को चूज करे और चीज़ों की रेक्टिफिकेशन मांगे, भाई इसका मुझे आंसर चाहिए, तो वो इंसान कभी किसी के सामने नहीं झुकेगा, उसको कभी कोई फिनिश नहीं कर सकता, उसको ख़त्म नहीं कर सकता, वो कभी भी झूठ के सामने सरेंडर नहीं करेगा, ठीक है, सच के लिए खड़ा रहेगा और उसको कोई भी लोवर्ड, उसको कभी भी कोई लो फील नहीं करा सकता, इंफीरियर फील नहीं करा सकता, है ना। तो straight up is the meaning of erect, ठीक है, इसका मतलब होता है खड़ा, सीधे खड़े रहना या अपने सच्चाई के रास्ते पर खड़े रहना, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया स्ट्रेट अप। तो ये थी इसकी ट्रिक, तो आप लोग इसको याद रखना इन पांचों वर्ड्स को, और जो मैंने आप लोग को होमवर्क दिया है ना, प्लीज उसको जरूर करना, बिकॉज पता है क्या, आप लोगों को ना आ, इस ऑनलाइन स्टडी के साथ साथ कई बार ऐसा होता है आप लोग ना पूरा टाइम अपना यूट्यूब पर, अब ये लेक्चर, अब वो लेक्चर, अब इस यूट्यूबर का, अब उस यूट्यूबर का, आप लोग अपनी सेल्फ स्टडी के लिए टाइम नहीं निकालते हो, and self study is equally important, okay. आप छः सात घंटे नेट पर पढ़ लो, लेकिन जब तक वो छः सात घंटे आपने जो पढ़ा ना, उसको मिनिमम टू मिनिमम अगर आप दो घंटे में खुद से नहीं पढ़ोगे ना, रिवाइज नहीं करोगे, तो सब बेकार है। तो इन पांचों वर्ड्स के एक एक वर्ड अगर मतलब मिनिमम टू मिनिमम आप लोग को एक एक वर्ड जरूर करना है, और अगर आप इन पांचों वर्ड का एक एंटोनिम्स और एक सिनोनिम अगर आप कर सकते हो तो this is the best thing for all of you, okay. तो ये जो फाइव वर्ड्स होंगे vocabulary के, ये डेली बेसिस पर होंगे। तो अगर आप इन सभी क्लासेस के नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। और वीडियो में अगर आप लोग को थोड़ी सी नॉलेज मिली हो, थोड़ी सी भी, तो वीडियो को लाइक करना, बिकॉज आपका एक लाइक ना टीचर को वन थाउजेंड टाइम्स मोटिवेट करता है, ओके। एंड इन वीडियोस को शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ, ठीक है, ताकि उनको भी इन ईजी tricks के साथ और बिल्कुल ईजी लैंग्वेज और रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ चीज़ें सीखने को मिले। मतलब पढ़ाई को रट्टा नहीं बनाना, उसको मज़ा बनाना है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट हमारी vocabulary के क्लास के अंदर। Till then happy learning to all of you.